नमस्कार, मैं कुलदीप साहू और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए देश की टॉप टेन खबरें लेके आया हूं, तो बने रहे वीडियो के लास्ट तक और चैनल को सब्सक्राइब करें।
ज्ञानवापी के ASI सर्वे पर आज होगी सुनवाई। ASI ने कहा कि जांच से ढांचे को नहीं पहुंचेगा कोई भी नुकसान। ज्ञानवापी में ASI सर्वे से जुड़े मामले पर आज इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई होगी। तब तक सर्वे पर रोक जारी रहेगी। अदालत ने आज आईएसआई के अफसर को पेश होने के लिए कहा है। वहीं दूसरी ओर मुस्लिम पक्ष सर्वे के खिलाफ है।
आज दोनों पक्षों को सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने छब्बीस तारीख के शाम पांच बजे तक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऑर्डर पे रोक लगाई है और इलाहाबाद हाईकोर्ट को ये कहा है कि वो इस मामले को अफ्रेश पूरा डिसाइड करें और हम लोग इलाहाबाद हाईकोर्ट के सामने अपनी बहस रखेंगे। पर मैं आपके सामने कहना चाहता हूं कि मुस्लिम पक्ष ने, अंजुमन इंतजामिया ने सुप्रीम कोर्ट को मिसलीड किया और गलत स्टेटमेंट दिया कि वहां पे खुदाई हो रही है, जबकि ऐसी वहां पे कोई खुदाई का अभी प्रक्रिया शुरू नहीं है। अभी अभी तक।
सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव मंजूर, सभी दलों से बातचीत के बाद इस पर होगी बहस। मानसून सत्र के पांचवें दिन Lok Sabha में केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया गया है, जिसमें Lok Sabha स्पीकर ओम बिरला ने मंजूरी दे दी है। अविश्वास प्रस्ताव कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई ने पेश किया है। स्पीकर ने कहा कि इस पर बहस का समय सभी दलों से बातचीत करने के बाद तय होगा। वहीं विपक्ष अड़ा हुआ है कि मणिपुर मामले में प्रधानमंत्री बयान क्यों नहीं दे रहे हैं। देश के सबसे बड़े कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन, पीएम मोदी बोले टॉप थ्री इकोनॉमी में होगा शामिल। देश के सबसे बड़े कन्वेंशन सेंटर का नाम भारत मंडपम रखा गया है। पीएम मोदी ने दिल्ली में इसका उद्घाटन किया। उन्होंने गारंटी देते हुए कहा कि मेरी सरकार के तीसरे कार्यकाल में दुनिया की टॉप थ्री इकोनॉमी में भारत का नाम होगा। देश में रूस जैसा मिसाइल सिस्टम बनाने की तैयारी शुरू हो गई है। चार हज़ार किलोमीटर दूर से ही दुश्मन के एयरक्राफ्ट को तबाह कर देगा। भारत रूस की तरह ही लंबी दूरी तक जमीन से हवा में मार करने वाला डिफेंस सिस्टम बनाने की तैयारी में है, जो चार सौ किलोमीटर तक दुश्मन के एयरक्राफ्ट को मार गिराने में सक्षम होगा। इस एल आर एस ए एम यानी long range surface to air missile system को बनाने में करीब बीस हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे। सलमान खान को जान से मारने की धमकी देने वाले गैंगस्टर विक्रम बराड़ को national investigation agency N I A ने यू ए ई से गिरफ्तार कर लिया है। विक्रम बराड़ पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला के मर्डर में भी शामिल था और तब से फरार था। वह दुबई में बैठकर गैंगस्टर लॉरेंस की गैंग चला रहा था। भारत और पाकिस्तान के बीच one day world cup match तय तारीख से एक दिन पहले हो सकता है। पंद्रह अक्टूबर को अहमदाबाद स्टेडियम में दोनों टीमों के बीच मुकाबला है। इसी दिन नवरात्रि भी शुरू हो रही है, जिसे देखते हुए इंटेलिजेंस एजेंसियों ने मैच की तारीख का वेन्यू बदलने का सुझाव दिया है।
लंदन में पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की रामकथा, बोले यहां से कोहिनूर लेकर ही भारत लौटेंगे। bageshwar dham के पीठाधीश पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने लंदन में रामकथा सुनाई। इस दौरान उन्होंने कहा, भारत से लगातार फोन आ रहे हैं और जो लोग पूछ रहे हैं कि मैं कब लौटूंगा, मैंने एक भक्त से कहा है कि चिंता मत करो, हम कोहिनूर लेके आएंगे। पहले अंग्रेज भारत जाकर लेक्चर देते थे और हमारे दादा परदादा सुनते थे, लेकिन आज हम इंग्लैंड में बोल रहे हैं और यहाँ के लोग हमें सुनते हैं। नासा में बिजली गुल, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से संपर्क टूटा, रूसी कम्युनिकेशन चैनल ने की मदद। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के ह्यूस्टन मिशन कंट्रोल से बिजली गुल होने के कारण इसका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से संपर्क टूट गया है। इस वजह से मिशन कंट्रोल स्टेशन पर कमांड नहीं कर पा रहा है और ऑर्बिट में मौजूद सात अंतरिक्ष यात्रियों से भी बात नहीं हो पा रही थी। आउटेज के बीस मिनट के भीतर क्रू को रशियन कम्युनिकेशन चैनल के जरिए समस्या के बारे में जानकारी दी गई। दिल्ली एन सी आर में लगातार बारिश होने से यमुना का जल स्तर खतरे के निशान से ऊपर है। राजधानी में मंडी हाउस से लेकर रिंग रोड तक सड़कों में पानी भरा हुआ है। हिंडन नदी का जल स्तर बढ़ने से नोएडा के आसपास के इलाकों में बाढ़ जैसे हालात हैं। यहाँ खतरे वाले इलाकों के सभी स्कूल और कॉलेज आज बंद रहेंगे। पंजाब में अब भी उन्नीस जिले बाढ़ से प्रभावित हैं।